हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing होने वाली है। जैसा कि आप थंबनेल देख के समझ गए होंगे, आज की जो ऐप है उसकी लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से जाके आप उसे यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो दोस्तों क्या है ये ऐप हम आपको बताएंगे, एंड तक वीडियो को देखिएगा बिना स्किप किए। ओके दोस्तों, तो देखिएगा इस वीडियो को, बहुत amazing होने वाली है। तो सबसे पहले आज की ऐप को खोल लेते हैं, जिसकी लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। यहाँ पे आके आपको सबसे पहले क्या करना है, ये सेटिंग्स आपको मिलती हैं, इनको इस तरीके से ऑन कर लेना है। ओके दोस्तों, यहाँ पे ये डायरेक्टली आपको लेके चला जाएगा इन सेटिंग्स पर और इनको आपको कर लेना है ऑन। ओके दोस्तों, देन सेकेंड सेटिंग, अब यहाँ पे आपको ये keyboard सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप keyboard सेलेक्ट कर लेंगे दोस्तों, ट्यूटोरियल इन केस अगर आपको देखना है तो देख सकते हैं और अदरवाइज़ इसे यूज़ कर सकते हैं एप्लीकेशन को। अब दोस्तों चलिए हम एक काम करते हैं, अ, खोल के देख लेते हैं ये किस तरीके से काम करेगी। देखिए दोस्तों, इस तरीके से ये keyboard आपका हो जाएगा। तो दोस्तों जैसा कि देखा, कभी-कभी आपने देखा होगा, कभी-कभी क्या अक्सर ही आपने देखा होगा, जैसे ही आप keyboard देखते हैं आपके एंड्रॉयड फ़ोन पे तो एक एक की आपस में बहुत मैसी होती है, मतलब एक तरफ से चिपकी हुई होती हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से बड़ा सा keyboard आया था जो कि बहुत ही amazing लगता है। ये keyboard बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं। ये लोग ज़्यादातर उन लोग, ये वाला जो keyboard है ये वैसे तो बहुत फैंस, फैंसी है, लेकिन इसके अलावा ये उन लोगों के लिए बहुत यूज़ होता है जिन्हें थोड़ा कम दिखाई देता है, छोटा दिखाई देता है। तो यहाँ पे बड़े-बड़े फॉन्ट में बड़े-बड़े की प्रेस, की बटन जो होते हैं वो आपको शो होते हैं। यहाँ पे इजीली आप टाइपिंग कर सकते हैं, जो भी आपको टाइप करना है। जैसे कि मैं अपना नाम अगर टाइप करना चाहूँ तो इस तरीके से कर सकता हूँ, स्पेस वगैरह करना है। इसके अलावा जैसे ही आप इन पर क्लिक करेंगे तो ये एक तीन एक सेकंड के लिए, मिली सेकंड के लिए बबल सा क्रिएट करता है, जैसे कि ये देखिए, जिससे कि आपको पता चल जाता है कि कौन सा बटन आपने प्रेस किया है। तो amazing है ये एप्लीकेशन, बहुत सारे लोग इसे यूज़ करते हैं, बहुत सही keyboard है। और यहाँ पे आपको इमोजी भी बहुत सही से देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि देखिए यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे इमोजीज देखने को मिल जाएंगे आपको, जो आप यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अच्छी एप्लीकेशन है, यूज़ कीजिएगा। यहाँ पे कुछ जो डिफ़ॉल्ट होते हैं वो तो होते ही हैं, इसके अलावा ये खुद भी प्रोवाइड कराते हैं। तो यूज़ कीजिएगा इस एप्लीकेशन को, मज़ा आएगा। अगर आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे तो बिल्कुल भी निराश नहीं होंगे, अच्छी एप्लीकेशन है ये। ओके दोस्तों, ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगी। यहाँ पे बहुत सारे इमोजीज़ वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगे और बहुत ही इस तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। देखिए कितना सही लग रहा है ये। ओके दोस्तों, तो यूज़ कर सकते हैं और भी बड़ा ये हो जाता है अगर इनकेस आपको बड़ा करना चाहते हैं तो। ओके दोस्तों, तो यूज़ कीजिएगा इस एप्लीकेशन को, बहुत सही एप्लीकेशन है। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक आपको प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ पे जाके आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है समझ में आया होगा इस एप्लीकेशन को आप किस तरीके से यूज़ कर, कर सकते हैं। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक आपको प्रोवाइड करा दूंगा।
बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही amazing ऐप के साथ। अगर आपको इंस्टॉल करनी है ये ऐप तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, वहाँ से जाके इंस्टॉल कर लीजिएगा। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट amazing ऐप के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।